अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुवैत से सभी प्रवासी को लेकर के कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट है। यहाँ पे सिविल आईडी को लेकर के, उनके अलावा फ्लाइट एंट्री को लेकर के भी है। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। कुवैत से सभी खबर देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कुवैत से जो पहली अपडेट है दोस्तों, आपको बता दें कि Kuwait public authority of man power के तरफ से बताया गया है कि कुवैत में जो सिविल आईडी कार्ड है, सभी प्रवासी सभी सिटीजन का जो नया साल से उसमें कुछ चेंजिंग आएगा। जैसे कि दोस्तों पहले भी बताया था कि जितने भी प्रवासी है, खासतौर से डोमेस्टिक वर्कर, जो उनका सिविल आईडी कार्ड है वो बिल्कुल प्लेन है, उसके अंदर चिप नहीं लगा हुआ है। लेकिन यहाँ पे जो Kuwait public authority of man power के तरफ से हो सकता है नया साल में सभी प्रवासी का सिविल आईडी का कार्ड में चेंजिंग देखने को मिलेगा, जिसके अंदर चिप लगा हुआ होगा, जिससे कि कुवैत मिनिस्ट्री के अंदर रिकॉर्ड रखने में आसानी होगी। उस चिप के द्वारा बताया गया है कि कंप्यूटर के अंदर सभी का रिकॉर्ड देखने में या फिर जो लोग भी किसी तरह का वायलेशन करते हैं या फिर आप अपना सिविल आईडी कार्ड को रिन्यूअल करने के लिए जाते हैं, उसके लिए काफ़ी अच्छा होगा। यानी कि ये नया अपडेट के साथ सभी को नया साल में सिविल आईडी कार्ड मिलेगा, जो लोग भी अभी नया सिविल आईडी कार्ड बनाएंगे या फिर अप्लाई करेंगे। और दोस्तों बता दें कि कुछ लोगों ने सोशल मीडिया पे एक अफवाह बना रखा था कि कुवैत मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ यानी कि सभी का सिविल आईडी कार्ड कैंसिल कर रहा है, लेकिन ऐसी कोई भी बात सच नहीं है। यहाँ पे जो Kuwait public authority of man power है उनके तरफ से क्लियर कर दिया गया है कि इस तरह का रूमर्स बिल्कुल सत्य नहीं है। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, Pasi Denis rumours of cancelling expat civil ID card. Kuwait से अगली अपडेट दोस्तों बता दें कि कुवैत से कोरोना को लेकर के एक बुरी खबर है। आपको बता दें कि कुवैत के अंदर जो पुराना कोरोना है उनको लेकर के काफ़ी बैड अपडेट है। यहाँ पे दोस्तों जो लास्ट अपडेट है 240 नया मामला आया है, जो कि कुवैत में काफ़ी कम हो गया था। आप कह सकते हैं कि 2025 नया केस का मामला आता था, लेकिन अभी यहाँ पे जो नया केस की संख्या है लगातार बढ़ते हुए जा रहा है। यहाँ पे दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं 240 आया है पिछले दिन, उनके साथ ही जो रिकवरी रेट है वो 41 है। लेकिन यहाँ पे एक अच्छी बात है कि किसी की डेथ नहीं हुआ है कोविड नाइन्टीन से। और रिकवरी रेट की बात करें तो रिकवरी रेट भी थोड़ा कम हो गया है, 99.1% है, जो कि पहले 99.5% था। तो दोस्तों जो लोग भी कुवैत में हैं अपना ध्यान रखें। अगर मार्केट वगैरह कहीं भी ट्रेवल करते हैं, बस में जाते हैं, तो मास्क और डिस्टेंस को बनाए रखें। कुवैत से अगली अपडेट दोस्तों बता दें कि 26 तारीख से कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे जो कानून लागू हुआ है कि जो लोग भी आएंगे 48 आवर्स का पीसीआर टेस्ट और साथ में यहाँ पे आने के बाद उन्हें क्वारंटाइन रहना पड़ेगा 72 आवर्स का। उनके बाद यहाँ पे जो अपडेट आ रहा है Kuwait Airport अथॉरिटी की तरफ से बताया गया है कि 26 तारीख से लेकर के यानी कि कल से अब तक 10,000 पैसेंजर की अराइवल हुआ है और उनके साथ और उनके साथ ही डिपार्चर भी हुआ है, यानी कि काफ़ी कम हो गया है, लिमिट हो गया है जो पैसेंजर के आने की संख्या है, जो नया कानून बना है उनको लेकर के। जैसे कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं, the airport receive ten thousand arrivals from various destination, यानी कि अलग अलग जगह से टोटल दस हज़ार ही यात्री कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट के अंदर एंट्री किया है। अभी दोस्तों कुवैत में बढ़ते हुए कोरोना के कारण एयरपोर्ट पे भी काफ़ी ज़्यादा सख्ती हो गया है। जो लोग भी कुवैत में एंट्री करते हैं अपना पूरा काम यानी कि पूरा डॉक्यूमेंट्स का जो भी काम है, कोविड नाइन्टीन का सर्टिफिकेट और जो भी एप्लीकेशन है उन सभी को कंप्लीट करने के बाद ही एंट्री करें कुवैत में। दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट था कुवैत से। कुवैत से सभी खबर देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं कुवैत से अगले अपडेट के साथ।